अस्सालाम उलेकुम वीवर्स दिस इस अमेर खान इन फ्रेंट इफ यू वंस अगें तोड़े विद निव टॉपिक वीवर्स आज हम बात करेंगे इस पोकन इंग्लिश पर अब तक हम वीडियू में बैसिक इंग्लिश की बात कर रहे थे आज से हम थोड़ा सा स्पोकन वीवर्स आज हम जो structure discuss करें जा रहे हैं वो है would like to and wouldn't like to आज इस टॉपिक का first lecture discuss करेंगे कुछ हम आज discuss करते हैं कुछ हम next lecture में discuss करेंगे definition को देखते हैं वीवर्स This structure is used to express your likes and dislikes Weavers, यह structure उस वक्त इस्तमाल होता है जब आप किसी को अपनी पसंद या नापसंद के बारे में बता रहे होते हैं So Weavers, हम पहले formula को discuss करते ही कि आपने किस तरह से इसके questions बनाने होंगे So formula for WH questions Question word plus would plus you plus like to plus verb plus question mark Weavers, सबसे पहले मैं बताता चलूँ कि जो हमारे पास यहाँ QW मौजूद है यह नहीं question word तो वो question words यहाँ पर available है What, When, Why, Where, Which, Who, How and How many, etc. इसके इलावा भी question words हो सकते हैं तो इन में से कोई भी question word यहाँ पर आएगा उसके बाद would like to को हमने divide किया है बीच में जो है subject आया है वो है you और आपके questions में mostly you ही इस्तेमाल होगा इसलिए मैंने यहाँ subject की जगा you का word यूज किया है और भी subject यूज हो सकते हैं लेकिन mostly you Would you plus like to plus verb and plus question mark Weavers, question देखते हैं What would you like to eat? अगर आप किसी से सवाल करना चाहते हैं कि आप क्या खाना पसंद करेंगे तो सवाल होगा What would you like to eat? आप क्या खाना पसंद करेंगे? इसी तरह से इस question को हम change भी कर सकते हैं What would you like to drink? What would you like to play? What would you like to study? What would you like to be? And what would you like to choose? आप क्या पसंद करेंगे? आप क्या खेलना पसंद करेंगे? आप क्या पढ़ना पसंद करेंगे? आप क्या बनना पसंद करेंगे? वीवर्स, नॉर्मली हम इसका एक सवाल बनाते हैं What do you want to be? आप क्या बनना चाहते हैं? तो इसी सवाल को आप इस अंदाज में पूछ सकते हैं वाट वूड यू लाइक तो बी आप क्या बनना पसंद करेंगे तो ये थोड़ा और अच्छा क्वेस्टन बन जाता है इसी तरह से वाट वूड यू लाइक तो चूज आप क्या मुन्तखिब करना पसंद करेंगे इस सवालाद जब आपके सामने आएंगे तो उनके जवाबाद आप यू दे सकते हैं फॉर्मूला फॉर आंसर प्लस वूड लाइक तो स्ट्रॉक्चर प्लस वर्प प्लस अब्जेक्ट अन फुल स्टॉप वीवर्स आप से पूछा गया वट वूड यू लाइक तो इट आप क्या खाना पसंद करेंगे इसका आंसर आप यू दे सकते हैं I would like to eat biryani, positive answer यह होगा, अगर आप biryani खाना पसंद करेंगे, तो आपने यह जवाब देना है, I would like to eat biryani, I would like to eat chicken, I would like to eat korma, different answers हो सकते हैं, I would like to eat custard, and then, negative answer अगर आपने देना है, possible है, आप कोई चीज पसंद नहीं, आप नहीं कुछ पसंद करते हैं इस वक्त, I wouldn't like to eat anything, मैं कुछ भी खाना पसंद नहीं करूँगा, इस हो, so the negative answer, I wouldn't like to eat anything, viewers, यह बात हुई, would like to structures, और wouldn't like to, negative में हम किस तरह से answer देते हैं, positive में किस तरह से answer देते हैं, आज हमने यहाँ पर discuss किया है, first lecture में, तो उमीद है, viewers, आपको आज का जो lecture है, वो समझ में आया होगा, और आपने कुछ नया सीका है आज, उमीद करता हूँ कि आप practice जरूर करेंगे, इस वीडियो को एक बार नहीं, बलके बार बार देखिए, ताके आप अच्छी तरह समझ सकें, और अपनी speaking पर भी कोशिश की कि आप अपनी daily routine में अपने colleagues के साथ, अपने friends के साथ आप इस तरह से discussion करते रहें, उनसे पूछें, अगर आपने कभी गुफ्तगू कर रहे हों तो आप उनसे पूछ सकते हैं, आपका मेहमान आता है, आप उनसे पूछ सकते हैं, what would you like to drink, what would you like to eat, what would you like to take, what would you like to have, so answers आपक तो इस तरह से आप अपने speaking को improve कर सकते हैं, hope you have enjoyed today